सो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने कैंडलस्टिक प्रॉपर अच्छे से सीख लिया है, आपने, आपने क्या अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और आपने साइडवेज मार्केट को आइडेंटिफाई करना अच्छे से सीख लिया। बट, बट, बट मैं आज आपको इतना एग्जैक्ट तरीका बताऊंगा मार्केट को फाइंड करने का भाई, अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में या साइडवेज है, कुछ भी है, मतलब आप एक देखते ही समझ जाओगे हाँ भाई मार्केट अब चल रही है। आप, आपसे अगर कोई पूछने भी लगा बाहर से बंदा, भाई तू तो भाई शेयर मार्केट करता है, क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, तो आप डायरेक्ट बता सकते हो भाई मार्केट अप ट्रेंड में बुलिश है इस टाइम, मार्केट ऊपर जा रही है, बढ़िया लगातार भागे जा रही है, तो लगा दो पैसा, या मार्केट जो भी है, ठीक है। तो मैं आज आपको एक ऐसा इंडिकेटर बताऊंगा, एक ऐसा इंडिकेटर बताऊंगा जिस इंडिकेटर को देखकर आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि मार्केट अप ट्रेंड में, डाउन ट्रेंड में। तो दोस्तों उस इंडिकेटर के बारे में सब कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। और आपको ये बताता हूं, ये ट्रेडिंग का कोर्स चल रहा है, जो बंदे नए देख रहे हैं ट्रेडिंग का कोर्स चल रहा है, डे वन की वीडियोस जाना, जाके स्टार्ट कर दो देखना भाई, ट्रेडिंग को सीखने से आपको कोई नहीं रोक पाएगा। और हाँ, एक रुपया भी खर्च करने की जरूरत नहीं है, कहीं भी एक रुपया मत खर्च करना, मैं आपको बता रहा हूं, कोई कोर्स मत लेना, बस आपको ये सीखना है अच्छे से बढ़िया तरीके से। ओके, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर वीडियो के अंदर और अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर आपको सब कुछ बताता हूं, कौन सा इंडिकेटर है, कैसे आपको यूज करना है, इंडिकेटर होता क्या है, सब कुछ। चलिए दोस्तों। सो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और आज हम बात करने वाले हैं सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक आपका इंडिकेटर। मतलब कि आपका हमने तीन वीडियोस बनाई हैं किस टॉपिक के ऊपर, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और आपका साइडवेज मार्केट के ऊपर, राइट। अभी मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया था ये तीनों चीजें कि क्या क्या कहाँ होता है, लेकिन मैं आपको एक, एक इसको थोड़ा सा आसान करने के लिए ना एक इंडिकेटर बताऊंगा, जो इंडिकेटर आपको देख के पता चल जाएगा कि भैया मार्केट ऊपर जा रही है, अप ट्रेंड में है, मार्केट डाउन ट्रेंड में है, मार्केट साइडवेज है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं इंडिकेटर क्या होता है। इंडिकेटर क्या होता है, देखो दोस्तों, इंडिकेटर हमें इंडिकेट करता है कि भैया मार्केट ऊपर जाने वाली है या मार्केट नीचे जा रही है। जैसे हम गाड़ी का इंडिकेटर होता है, ठीक है, ये हमारी कार है, ठीक है, इस कार का भी जैसे हमारा ये इंडिकेटर है, मान लीजिए ये दो इंडिकेटर हैं, तो अगर हमें राइट जाना होता है तो हम राइट वाला इंडिकेटर देते हैं, लेफ्ट जाना वाला होता है तो लेफ्ट वाला इंडिकेटर देते हैं। तो पीछे वाले इंसान को पता चल जाता है कि भैया ये अब राइट जाने वाला है बंदा, ये लेफ्ट जाने वाला है, ठीक है। तो बस ये इंडिकेटर है जो हमें इंडिकेट करता है कि भैया राइट जा रहा है बंदा या लेफ्ट जा रहा है। तो हमें पता क्या चलता है मार्केट राइट ऊपर जा रही है या मार्केट नीचे जा रही है। तो ये इंडिकेटर हमें बताने की कोशिश करता है, ठीक है। तो इंडिकेटर बनता तभी है जब मार्केट मूव करती है, ऐसा नहीं होगा इंडिकेटर पहले ही बन जाए। इंडिकेटर मार्केट के हिसाब से बनता है, अगर मार्केट ऊपर जा रही है तो इंडिकेटर भी ऊपर जाएगा, मार्केट नीचे जा रही है तो इंडिकेटर भी नीचे जाएगा, ठीक है। तो इंडिकेटर और मार्केट एक साथ ही बनते हैं, ठीक है। तो बस ये है कि हमें थोड़ा आसानी हो जाती है देखने के लिए, ठीक है, देखने में, देखने में आसानी हो जाती है, बस इतना समझ लेना दोस्तों। अभी मैं आपको चलो एग्जैक्ट सारी कुछ बताता हूँ, बड़ा मजा आएगा आपको, सच बता रहा हूँ। कौन सा इंडिकेटर है ना वो आपको सबसे पहले वो बताता हूँ। देखो ये आपको ये मार्केट दिखाई दे रही है, लेकिन अभी बहुत सारे लोगों को तो बहुत अच्छे समझ आ जाएगा जिन्होंने बहुत प्यार से समझ लिया है सारी चीज़ की डाउन ट्रेंड है या अप ट्रेंड है, ये थोड़ा सा यहाँ पे साइडवेज सा मूवमेंट बनाया है, ठीक है, ये अप ट्रेंड है, ये डाउन ट्रेंड है, ये भी थोड़ा डाउन ट्रेंड है, ठीक है, ये ठीक है, आपको ये चीज़ तो आपको पता चल रही है। लेकिन अब मैं आपको बताऊँ इंडिकेटर पे आप कैसे पता करोगे और इंडिकेटर है क्या और इंडिकेटर चलता कैसे है। सबसे पहले हमें ये करना है, ये वाला जो दिख रहा है ना एफ बना हुआ, इसको इंडिकेटर ही कहते हैं दोस्तों, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमें इंडिकेटर कौन सा खोलना, E M A. E M A जैसी सर्च करोगे ना दोस्तों, ये आपको दिखाई देगा आपको मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल। मैं आपको बताता हूँ ये क्या होता है। देखो ये वाला इंडिकेटर आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको हमें यूज करना है। ये एवरेज से ही आप समझ आ रहा है कि आपको कि भैया ये एवरेज निकालता है। एवरेज क्या होता है, जैसे मैं मानता हूं एक दो, एक प्लस दो प्लस तीन, ठीक है, ये इन तीनों, अगर हमें इसका एवरेज निकालना तो एवरेज कैसे निकालेंगे हम, ये इन तीनों को प्लस करेंगे, प्लस जितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं उनको थ्री is equal to, जैसे ये छः आ गया, मतलब कि इन तीनों को प्लस करके छः आ गया और तीन से डिवाइड कर दिया दो, तो मतलब इसका एक एवरेज आ गया दो। इस तरीके से हमें इसका, इन सबका कैंडल का एवरेज बताता है कि भैया ये मतलब कि देखो मैं बताता हूँ, देखो हुआ कैसे। अभी आपको मैं इतना वो उसका कोई फायदा नहीं है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बताता हूँ। जैसे हमने एक तरीके से इसके ऊपर क्लिक कर दिया तो ये एक लाइन बन गई, ये आपको लाइन दिखाई दे रही है दोस्तों, ये लाइन दिखाई दे रही है, ठीक है। लेकिन ये जो आपका ई एम ए है ना, वो कितने का है आपको दिखाता हूँ, रुको। देखो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है, जैसे हमने ई एम ए लगाया, ई एम ए के बाद यहाँ पर वो ई एम ए लिखा हो जाएगा और हम सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसमें सेटिंग के ऊपर क्या दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये नाइन ई एम ए है, ये जो लाइन है ना ये नाइन ई एम ए की लाइन है। लेकिन हमें जो ट्रेंड आइडेंटिफाई करना होता है ना, वो फाइंड करना होता है पूरे मंथ का, मतलब एक महीने में मार्केट ने क्या मूव करा। तो मंथ का मूव फाइंड करने के लिए हमें कम से कम 21 दिन का ई एम ए लगाना पड़ेगा। अब 21 दिन क्यों भैया, महीने में तो 30 दिन होते हैं भैया, आप 21 दिन का क्यों लगा रहे हो दोस्तों? महीने में बेशक 30 दिन होते हैं, लेकिन जो मार्केट चलती है ना वो बाई-, 21 से 22 दिन चलती है बस। क्यों? क्योंकि 4 दिन देखो, अ, हर हफ्ते के एक तो सैटरडे और संडे मान लो छुट्टी होती है, सैटरडे और संडे छुट्टी होती है, ठीक है, तो 8 दिन की छुट्टी तो नॉर्मली ये हो गई और एक दो छुट्टी अपनी वैसे हो जाती है कि भैया होली आ गई या कोई फेस्टिवल आ गया, कुछ भी आ गया, कोई कोई ना छुट्टी वो करते रहते हैं। तो मतलब 21 दिन मार्केट चलती है, तो मैं बस 9 की जगह ना 21 कर लेना है। तो आप देखोगे ये, ये जो लाइन है ना ये किस तरीके से मूव करने वाली है। हमें बस क्या कर लेना है, 1 2 3 4 5 6, देखो 21 कर लिया हमने, ठीक है। अ, अभी 21 ये हो गया ना, आ, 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 रुको रुको रुको, हाँ 21 हो गया है, ठीक है। तो हमने 21 ये कर लिया है। तो आप लोग देख सकते हो ये लाइन बनी हुई है। अब देखो मैं इसका क्या क्या यूज है मैं आपको समझाता हूं। देखो हमेशा याद रखना, ये जो लाइन है, जब भी इस लाइन के ऊपर मार्केट होगी, इस लाइन के ऊपर मार्केट होगी तो समझ लेना ये है अप ट्रेंड, इस लाइन के, ये लाइन इस तरीके से बन जाएगी। अगर इस लाइन के नीचे मार्केट है, नीचे कैंडल बन रही है इस लाइन के, तो समझ जाना ये है डाउन ट्रेंड। और ना कैंडल इसके ऊपर है ना कैंडल इसके नीचे, इस लाइन पर ही बन रही है, तो वो कुछ इस तरीके से मूव करेगा वो तब, ठीक है। मैं समझाऊंगा देखो कैसे। ई एम ए कुछ जैसे ये ई एम ए ऊपर की साइड जा रहा है लेकिन बीच में ऐसे ऐसे करके मूव करने लगा कुछ ऐसे ऐसे, तो समझ जाना यहाँ पे मार्केट साइडवेज है। मार्केट अगर ई एम ए नीचे की साइड जा रहा है और नीचे कैंडल बननी है तो मार्केट डाउन ट्रेंड है, ठीक है। इतनी बात आपको समझनी है, मैं आपको दिखाता हूं। देखो अभी आपको ये तो दिखाई दे गया कि अप ट्रेंड कौन सा है, ये रहा आपका अप ट्रेंड, ये क्या है आपका अप ट्रेंड है, मार्केट ऊपर जा रहा है, बढ़िया। अब देखो ये वाला जो ट्रेंड है यहां पर, ये इतना बड़ा डाउन भी नहीं है मार्केट में, देखो स्लाइड, हल्का सा स्लाइड है, बस हल्का सा स्लाइड, तो ये डाउन ट्रेंड नहीं है दोस्तों, इसको साइडवेज कहते हैं। अब यहां से आप बड़े अच्छे से समझ पाओगे चीजें, देखो ठीक है। अब देखो अगला दिखाता हूं आपको, देखो ये हुआ, देखो अभी मैं आपको दिखाता हूं, एक सेकंड रुको, शायद रुको एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ये कैंडल स्टिक हो गई, हम्म, चलो कोई नहीं कोई नहीं। देखो अब मैं आपको दिखाता हूँ ये जो साइडवेज होती है मार्केट कैसे होती है। देखो नीचे जा रही है, थोड़ी सी ऊपर गई है, फिर इस, इस वाली रेंज में घूम रही है। ये वाली जो ट्रेंड है ना, ये वाला, ये वाला जो जोन है, ये वाला जोन कौन सा है, इस जोन कहते हैं साइडवेज। देखो ये कितने महीने चला, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। मैं क्या कह रहा हूँ, साइडवेज जो चलती है ना मार्केट, वो कम से कम बहुत दिन चलती है, ठीक है। और जो अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड में रहेगी ना, वो दो तीन महीने मैक्सिमम, तीन महीने या चार महीने मैक्सिमम रहेगी। और जो साइडवेज है ना, वो तीन तीन चार चार महीने एक साथ चलता रहता है। अब देखो साइडवेज हमें कैसे पता चला, क्योंकि जो ईएमए की डायरेक्शन है ना, देखो ईएमए को देखो, ईएमए, ईएमए क्या मूव कर रहा है आप, ठीक है। तो ये जो, ये जो लाइन दिखाई दे रही है ना ईएमए की, ये आपको दिखाएगी कि मार्केट साइडवेज है, ठीक है। और अगर देखो ईएमए अगर ये ऊपर जा रहा है देखो, तो क्या है, मार्केट अप ट्रेंड में है और इसकी जो लाइनें बननी है ऊपर बननी है। अब मैं आपको डाउन ट्रेंड का दिखाता हूं, डाउन ट्रेंड कहाँ बन रहा है, देखो ये डाउन ट्रेंड कितना अच्छा बनना है, डाउन ट्रेंड और भी दिखाऊंगा, ये भी डाउन ट्रेंड बनना है, ये भी डाउन ट्रेंड बनना है, सारे डाउन ट्रेंड बनने हैं। देखो आप लोग देख सकते हो, ये वाला डाउन ट्रेंड देखो, जब भी ये हमें इस तरीके से है, और देखो इसके नीचे ही कैंडल मूव कर रही है। ये एक दो तो एक्सेप्शन होते हैं, मतलब इस, इधर ही आपका लॉस होता है, <laughs> बस इनको ध्यान रखना है आपको। देखो नीचे मूव कर रही है ना, तो ये हो गया डाउन ट्रेंड, और इस लाइन के जैसे ही ऊपर मूव कर रही है तो ये हो गया अप ट्रेंड। बस आपको ये ध्यान देना है कि लाइन है, लाइन के ऊपर मूव कर रही है मार्केट, तो अप साइड की तरफ आपको ट्रेड लेनी है, और अगर नीचे ले रही है तो डाउन साइड की ट्रेड लेनी है। आपको इसको देख के ट्रेड नहीं लेनी है, ये बस आपके लिए है कि भैया हमें ये पता होना चाहिए कि मार्केट अप जा रही है या मार्केट डाउन में है। जैसे कोई पूछने ही लगता है आपसे, भाई क्या चल रहा है, शेयर मार्केट करता है तू, तो भाई मार्केट का क्या हाल है आजकल, तो तुम बता सकते हो भाई, आपको पता ही है, मैं देख रहे हो आप कि भाई अभी मार्केट बढ़िया बुलिश है, बुलिश ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में है मार्केट अभी, ठीक है, आप कह सकते हो, आपको पता भी होगा कि मार्केट अप ट्रेंड में है।
तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है, ये ढूंढना होगा आपको हमेशा कि ट्रेड अपसाइड में लेनी है। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, आपको मैं ट्रेड लेने के तरीके बताऊंगा, मैं आपको एग्जैक्ट सेटअप बताऊंगा कैसे आपको ट्रेड लेनी है, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, ठीक है। तो आप टेंशन मत लेना यार मैं कैसे करूंगा, मुझे पता ही नहीं है, समझ नहीं आ रहा है, मुझे थोड़ा मेरे लिए टफ हो रहा है। बिल्कुल टफ नहीं है आपके लिए, बहुत आसान है, बहुत आसान है, मैं इतना आसान कर दूंगा ना, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, ठीक है। अभी बस मैंने आपको ये दिखाया है कि ई एम ए लगाता कैसे है। देखो ई एम ए कैसे लगेगा, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर सर, अ, इस पे जाएंगे, यहाँ पर सर्च करेंगे E M A, E M A के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद ई एम ए आ जाएगा आपका इस साइड, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपल क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और जो यहाँ पर दिख रहा है ना आपका ये, अ, क्या नाम ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन के ऊपर क्लिक करके ओके कर देना है। अगर आपको थोड़ा स्टाइल चेंज करना है, मतलब इसका जो कलर है चेंज करना है, लाइक ब्लैक करना है तो आप ब्लैक कर सकते हो, ठीक है। इसकी और थोड़ा मोटा करना है, इसको मोटा भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप, आपको दिखाई दे रहा होगा ईजिली कि भाई मार्केट अगर ये वाला देखो कितनी बढ़िया दिखाई दे रहा है तो डाउन ट्रेड है, ओके। अब मैं एक और चीज़ बता देता हूँ आपको, आपको और आपको पता एक और चीज़ बताता हूँ। देखो कभी भी याद रखना, एक सरफेस मान लीजिए, एक सरफेस से अगर ये जो जैसे ये सरफेस है, देखो दिखाता हूँ, चलो अभी पहले समझाता हूँ। जो सरफेस है, इस सरफेस से अगर ई एम ए ऊपर जा रहा है वो थर्टी परसेंट है, कम से कम थर्टी डिग्री मान लीजिए, थर्टी डिग्री अगर ऊपर है तो समझ लेना ये हो गया अप ट्रेंड। और अगर ये सरफेस से ई एम ए नीचे जा रहा है और थर्टी डिग्री नीचे है तो समझ लेना ये डाउन ट्रेंड। और ये फ्लैट है, अगर ये ऊपर इस तरीके से फ्लैट है, ठीक है, तो ये समझ लेना ये साइडवेज। इतनी बात आपको समझ आनी चाहिए इस, इस वाले इंडिकेटर की। देखो आप, आपको दिखा भी देता हूँ, ये सरफेस लगा लो आप, सरफेस कौन सा बनेगा, ये वाला पॉइंट बनेगा सरफेस, ये सरफेस है, इस सरफेस से इजीली थर्टी परसेंट है, आप नाप, नापने की जरूरत नहीं है, आपकी आंखों से दिखाई दे जाएगा, ठीक है। अब ये है आपका ये, अब ये लगाओगे इस सरफेस से भी इजीली वो थर्टी परसेंट नीचे है, थर्टी डिग्री नीचे है, तो ये नीचे जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये देखना है। अब देखो ये सिंपल आपको दिखाई दे रहा है, ये जो ये, ये वाली जो ई एम है इस टाइम पे क्या मूव कर रहा है, ये इस तरीके से मूव कर रहा है, तो ये ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, ये क्या है साइडवेज। और भी दिखाऊंगा, आप अपने चार्ट में लगा के देखोगे तो आपको समझ आएगा हाँ भैया साइडवेज कौन से हैं। देखो ये अब ट्रेंड में जा रहा है मार्केट, ठीक है। अब देखो ये साइडवेज आपको दिखाता हूँ, जो मैंने साइडवेज आपको, अ, पिछले उसके अंदर दिखाता, देखो ये मार्केट साइडवेज है इस टाइम पे, तो ई एम ए का देख रहे हो, ई एम ए इस तरीके से हो गया है। अब बताओ ना ये ई एम ए ऊपर जा रहा है ना ये नीचे जा रहा है, बताओ थर्टी डिग्री है, इस सरफेस लगा लो, अब इसकी सरफेस लगा लो, यहाँ से इसकी सरफेस लगा लो, कोई थर्टी डिग्री आपको दिख रहा है? नहीं ना, ना ऊपर से थर्टी डिग्री ना नीचे से थर्टी डिग्री, तो ये है इस टाइम पे साइडवेज, तो मार्केट यहाँ पे साइडवेज है। बस आपको ये इसलिए बता रहा हूँ मैं साइडवेज ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए कि मार्केट ये मूव क्या कर रही है अभी, ठीक है। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाना दोस्तों, मैं आपको एग्जैक्ट बताऊंगा कि कहां पर आपको ट्रेड लेनी है, कहां पे क्या करनी है। अभी सिर्फ और सिर्फ सीखने पे ध्यान दो। 90 डेज का टारगेट है हमारा, 90 डेज के अंदर आपको मैं सब कुछ सिखा दूंगा। अभी तो हमारे कुछ ही दिन हुए हैं, 90 डेज के अंदर आप परफेक्ट हो जाओगे। अभी मैं आपको एग्जैक्ट बताऊंगा कहां पर बाय करना है, कहां पर सेल करना है, कहां स्टॉप लॉस होता है, कहां टारगेट होता है, फिबोनाची का टूल सिखाना है, अभी आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस भी नहीं सीखे हैं, अभी आपने ट्रेंड लाइन भी आपने अभी नहीं सीखी है, मार्केट गैप अप होती है, गैप डाउन ओपन होती है, वो भी नहीं सीखी है। सब कुछ सिखाऊंगा, don't worry, बिल्कुल फ्री में सिखा रहा हूँ, एक रुपया आपसे कोई चार्ज नहीं ले रहा हूँ, कुछ भी नहीं ले रहा हूँ। और हाँ, बस आपसे ये जरूर कहूँगा मैं कि अगर आपको ये वाली कैंडलस्टिक की कैंडलस्टिक सीखनी है, कैंडलस्टिक कौन सी होती है, मैंने अभी वीडियो दिखाई नहीं पीछे, तो भाई कैंडलस्टिक सीखने के लिए आप कैंडलस्टिक की वीडियो देख लो। और एक नाइन्टी नाइन रुपीज़ की एक पीडीएफ है या एक सौ पाँच रुपये की शायद, वो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्ट वहां से डाउनलोड कर लो उस पीडीएफ को, जिससे आप सीख पाओ सारी चीजें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके दोस्तों, कमेंट करके बताना मुझे कैसी लगी आपको video. Thank you so much, bye bye.